Welcome to Red Tech channel, a new way to learn.
तो आज हम जानेंगे कि Fuji printer में हम जो फिल्म है वो कैसे इंसर्ट करते हैं, कैसे उसमें पैकेट को हम चेंज करते हैं। So let's start. First step है हमारा इस बटन को जो एरो किया है उसको लॉन्ग प्रेस करना, यानी कि 10 से 15 सेकंड तक प्रेस करना, जब हमारा जीरो शो होगा फिल्म की काउंटिंग में ऑन स्क्रीन पे। लॉन्ग प्रेस के बाद हमारा बेसिकली ओपन शो होगा, ये हमारा स्क्रीन पे ऐसे जैसे कि इस पिक्चर में दिख रहा है। तो ओपन के बाद हम नेक्स्ट स्टेप पे जाएंगे। उसके बाद हमें ये देखना है कि कौन से हमारे जो पैकेट साइज है उसकी फिल्में एम्प्टी हुई है, तो उसके बेसिस पे हमें वो जो सेक्शन है वो ओपन करना है। देन उसके बाद देख सकते हैं जो हमारा एक सेक्शन है उसमें हमें ये मेटल की जो प्लेट है ये इंसर्ट करनी है, जिससे हमारा, जिसकी मदद से हम ओपन करेंगे उस सेक्शन को जो हमारा जिस पैकेट साइज में हमें चेंज करना है। देन जो हमारी जो मेटल प्लेट है उसको हमें पूरा इंसर्ट करके पुल बैक करना है, जिससे पूरा सेक्शन हमारा बाहर की तरफ आ जाए इसकी मदद से। जैसा कि आप इस इमेज में देख सकते हैं फुल सेक्शन हमारा बाहर आ गया मेटल जो हमारी प्लेट है उसके साथ। अब इसके बाद क्या होता है कि कई बार जो हमारा मेटल सेक्शन है वो बाहर नहीं आ पाता, इसलिए हमें जो ये पीछे इसके एक जो सेक्शन है उसके पीछे बटन गिवन होता है उसको प्रेस करके उस जो मेटल प्लेट है उसको हमें बाहर निकालना होता है पहले। देन जो हमारा मेटल प्लेट है उसके बाद हमें ये खाली पैकेट दिखता है जिसे हमें रिमूव करना है। उसके बाद हमें न्यू पैकेट इंसर्ट करना है। देन जो हमारा पैकेट है उसकी जो एरो डायरेक्शन है वो हमारी अंदर की तरफ होनी चाहिए, और जो एक तरह से जो उसका लार्ज पोर्शन है पैकेट का उसको हमें अपनी तरफ रखना चाहिए और छोटा पोर्शन अंदर की तरफ होना चाहिए। उसके बाद जो ये हमारा कवर है उसको ऊपर से कट करना है with the help of knife. जैसा कि आप इस इमेज में देख सकते हैं हमने पैकेट को ऊपर के हिस्से को कट कर दिया है। देन हमारा स्टेप आता है जो हमारा पैकेट है वो इंसर्ट किया हुआ है हमने जो हमारी पूरा जो सेक्शन है उसमें, और जो बड़ा पोर्शन था हमारा उसको हमने बाहर रखना है और उस सेक्शन को पूरा इंसर्ट कर देना है विदाउट एनी हेल्प, और just push the section into the printer. जैसा कि आप इस इमेज में देख सकते हैं जो हमारा पूरा सेक्शन है वो हमें प्रिंटर के अंदर इंसर्ट कर देना है, और जो लॉन्ग पोर्शन था यानी कि लार्ज पार्ट था कवर का उसको हमें बाहर छोड़ देना है और देन उसको पुल बैक करना है, पीछे की तरफ खींचना है, जिससे कि हमारा जो कवर है वो पूरा बाहर की तरफ आ जाए। देन हमारा इसमें ज़ीरो ज़ीरो शो होगा basically after inserting the full section. Then हमें कंप्यूटर में जाना है, उसमें इंसर्ट करना है कि हमने कितनी फिल्में इंसर्ट की है।
अब सॉफ्टवेयर में आपने इंटरनेट एक्सप्लोरर की मदद से इस सेक्शन तक पहुंचना है जिसमें सेटिंग टू होगा ऑप्शन, जिसमें हमारा फिल्म का जो काउंटिंग है फिल्म्स की वो इंसर्ट की जाती है। देन हमें राइट साइड स्क्रीन पे जो फर्स्ट इमेज है उसके जैसे ट्रे दिखेगी, तो हमें नीचे सेक्शन में जाके ये देखना है कि हमारी कौन सी ट्रे है। तो जैसे हमारी ट्रे फाइव में कुछ फिल्म है तो वो हमारी 86 है, और जो हमारे ऊपर का सेक्शन था यानी कि जैसे कि हमने टेन ट्वेल्व में इंसर्ट करनी थी तो टेन ट्वेल्व हमारी ज़ीरो शो हो रही है। तो इसमें हमें कॉलम सेलेक्ट करना पड़ेगा नीचे ट्रे फोर फाइव जो भी हमने चूज़ करना है उसके आधार पे। जैसा कि हमने इसमें ट्रे फोर सेलेक्ट की है, देन हमें इसमें 150 इंसर्ट करनी है क्योंकि Fuji printer में 150 अप्रॉक्स हमारी फिल्में होती हैं। देन इसको एग्जीक्यूट करना है तो कुछ ऐसा हमारा 150 शो होगा हमारी जो स्क्रीन पे, कंप्यूटर स्क्रीन पे। देन हमें इस सेक्शन को लॉग आउट कर देना है कंप्यूटर के सॉफ्टवेयर में। देन हमें प्रिंटर की स्क्रीन पे देखना है, उस पर ऐसे ऑफलाइन शो होगा। उसके बाद 10 सेकंड से एक मिनट तक का वेट करके जो हमारा स्क्रीन है उस पर 150 शो हो जाता है और ये हमारा कंप्लीट प्रोसेस हो जाता है। जो हमने फिल्म इंसर्ट की थी वो हमारी पूरी एग्जीक्यूट हो चुकी है प्रिंटर में और वो रेडी है प्रिंट होने के लिए। तो स्टेप बाय स्टेप आपने देखा कि कैसे हम Fuji printer में फ़िल्म को इंसर्ट करते हैं। इसकी जो प्रैक्टिकल वीडियो है वो लाना मुश्किल था, तो मैंने पिक्चर के माध्यम से आपको समझाने की कोशिश की है। आई होप ये वीडियो आपको हेल्प करेगी आपके वर्क प्लेस पे और यूज़ में आएगी प्रैक्टिकल यूसेज जो आपके रेगुलर बेसिस पे आप फ्यूजी अगर प्रिंटर पे काम करते हैं तो ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगी। So that's all for this video. Do subscribe if you like and thanks for watching.